नमस्कार दोस्तों, मैं मंजीत कुमार झा आप सबका अपने YouTube channel PM study zone में स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम लोग पॉलिटी में पिछले वीडियो में मौलिक अधिकार के बारे में पढ़े थे। उस वीडियो में हमने मौलिक अधिकारों के परिभाषा के बारे में देखा था और ये देखा था कि हमारे संविधान में कितने मौलिक अधिकार दिए गए हैं। उन सभी मौलिक अधिकारों के बारे में जितने अनुच्छेद में उनका वर्णन किया गया है उन सबको देखा था। और इसके अलावे इन मौलिक अधिकार के तहत जो समता का अधिकार था यानी समानता का अधिकार था उसके प्रावधानों के बारे में हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था। तो आइए दोस्तों, हम आज उससे आगे के अधिकारों के बारे में जानते हैं। दोस्तों, उससे आगे के अधिकार के बारे में जो पहला अधिकार है वो है स्वतंत्रता का अधिकार। दोस्तों, स्वतंत्रता मतलब कि हमें कुछ काम करने की स्वतंत्रता दी गई है, लेकिन इसके लिए शर्त है कि इससे किसी का नुकसान ना हो या देश का नुकसान ना हो, यानी स्वयं का भी विकास हो और इससे देश का भी विकास हो। तो आइए दोस्तों देखते हैं इस अधिकार को। दोस्तों, स्वतंत्रता का अधिकार जो है वो आर्टिकल 19 से 22 तक है, यानी हमारे संविधान में जो आर्टिकल 19 से 22 है वो क्या है, तो मौलिक अधिकार के तहत स्वतंत्रता का अधिकार है। दोस्तों, इसमें आर्टिकल 19 जो है, 19 में कहा गया है अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, यानी इसमें हमें बोलने की आज़ादी है। इसके अलावे भी जो कुछ करने की आज़ादी है, आइए उसको देखते हैं। इसका, इसके पाँच छः भाग हैं, ठीक है, और इन छः भागों में हमें विभिन्न काम करने की स्वतंत्रता प्रदान की गई है, जैसे कि बोलने की आज़ादी, शांतिपूर्वक कहीं पर एकत्रित होने की आज़ादी, यानी बिना हथियारों के कोई सम्मेलन करने की आज़ादी दी गई है। इसके अलावा हम लोग कोई समिति बना सकते हैं, कोई संघ बना सकते हैं, इसकी आज़ादी दी गई है। तो आइए दोस्तों हम देखते हैं। सबसे पहला जो है वो है अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, और इसी के तहत है प्रेस की स्वतंत्रता। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता मतलब भाषण देने की या बोलने की स्वतंत्रता, यानी आपको अगर कहीं पे कुछ गलत लग रहा है तो आप उसके विरुद्ध बोल सकते हैं, भले ही वो सरकार स्वयं की गलती क्यों ना हो, उसके खिलाफ भी आप कुछ बोल सकते हैं। या फिर अगर आप पत्रकारिता करते हैं तो किसी भी सरकार के खिलाफ या किसी के भी खिलाफ आप उसके बारे में लिख सकते हैं या प्रचार कर सकते हैं। तो दोस्तों, स्वतंत्रता के अंतर्गत जो पहला मुख्य अधिकार है वो क्या है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, और उसमें प्रेस की स्वतंत्रता सबसे मजबूत पक्ष है, जिसको कि भारतीय संविधान का चौथा स्तंभ भी कहा गया है। तो ये सबसे मुख्य अधिकार जो भारतीय संविधान ने हमें प्रदान किए हैं। इसके बाद है दोस्तों शांतिपूर्वक सम्मेलन करने की स्वतंत्रता। मैंने अभी अभी बताया है कि शांतिपूर्वक कहीं भी सम्मेलन आप कर सकते हैं। यदि आप सरकार द्वारा बनाए गए किसी भी कानून के विरुद्ध अपना असहमति जताना चाहते हैं तो आप कहीं पर एकत्रित होकर उसके खिलाफ विरोध कर सकते हैं। लेकिन यहाँ ये ध्यान रखना जरूरी है कि ये विरोध जो होता है वो अहिंसात्मक होना चाहिए, यानी हिंसात्मक नहीं होना चाहिए और बिना हथियारों के होना चाहिए। यानी आप जहाँ भी सम्मेलन करेंगे या सरकार के विरुद्ध अनशन धरना करेंगे तो हथियार वहाँ नहीं होने चाहिए, यानी बिना हथियारों के आप सम्मेलन या धरना प्रदर्शन कर सकते हैं। इसका अधिकार भी हमें कहाँ से मिलता है? तो स्वतंत्रता के अधिकार से मिलता है। इसके बाद है संघ बनाने की स्वतंत्रता। स्वतंत्रता दोस्त क्या है? संघ बनाने की स्वतंत्रता, यानी इसके तहत हम कोई भी संगठन बना सकते हैं और कोई भी समिति बना सकते हैं। जैसा कि आप देखते होंगे राज्य स्तरों पर कुछ कुछ स्वयं सहाय स्वयं सहायता समूह चलती है। इस तरह के संगठन बनाने की हमें पूर्ण रूप से स्वतंत्रता प्रदान है और ये भी हमें स्वतंत्रता के अधिकार के तहत मिली हुई है। इसके बाद है दोस्तों भ्रमण करने की स्वतंत्रता, यानी हम देश के किसी भी भाग में बिना किसी रोक टोक के आ जा सकते हैं, भ्रमण कर सकते हैं, यानी घूम सकते हैं, इस पर कोई रोक नहीं लगा सकता है। और यानी हम अगर अपने देश में कहीं भी किसी भी तीर्थ स्थान या फिर कोई भी जो अति सुंदर दर्शनीय स्थान है वहाँ जाना चाहें तो बिना रोक टोक के आ जा सकते हैं और ये भी हमें संविधान से स्वतंत्रता के अधिकार के तहत मिला हुआ है। इसके बाद है दोस्तों निवास करने की स्वतंत्रता, यानी अगर मान लीजिए कि आपको जहाँ रह रहे हैं वहाँ अच्छा नहीं लगता है और आप किसी दूसरे जगह रहना चाहते हैं तो इसके लिए भी आप पूर्ण रूप से स्वतंत्र हैं, यानी वहाँ जाके निवास कर सकते हैं। देश के किसी भी हिस्से में, देश के किसी भी हिस्से में जाकर के आप निवास कर सकते हैं। इसके लिए कोई विशेष अनुमति लेने की आवश्यकता नहीं है या फिर ना ही कोई इसमें आपको रोक टोक लगा सकता है। तो दोस्तों भारत के किसी भी हिस्से में निवास करने की स्वतंत्रता हमें कहाँ से मिली है? तो स्वतंत्रता के अधिकार के तहत ही मिली है। इसके अलावा दोस्तों है व्यवसाय करने की स्वतंत्रता, यानी आप अपनी आजीविका चलाने के लिए किसी भी प्रकार का व्यवसाय कर सकते हैं। यहाँ ये ध्यान रखना चाहिए कि ये व्यवसाय जो है वो कानून के नज़र में सही होना चाहिए, यानी किसी अपराध की श्रेणी का नहीं होना चाहिए, जैसे चोरी, डकैती, लूटमार वगैरह नहीं होना चाहिए। यानी जो कानून के नज़र में सही हो उसमें आप कोई भी व्यवसाय कर सकते हैं जिससे कि आपका जीवन यापन हो, इस पर भी कोई प्रतिबंध नहीं है।
तो ये थे दोस्तों स्वतंत्रता का अधिकार। अब दोस्तों देखते हैं हम अगला अधिकार। अगला अधिकार क्या है? अपराध के दोष सिद्धि, दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण। यानी आप जो अपराध करते हैं उसमें दोष सिद्धि के संबंध में कुछ संरक्षण प्रदान किए गए हैं। ये हमारे संविधान में आर्टिकल 20 के तहत दिया गया है और इसके तहत तीन प्रावधान दिए गए हैं। क्या है तीन प्रावधान? तो पहला है कि अपराध के समय जो कानून होगा उसी के अनुसार दंड दिया जाएगा। यानी आप जब अपराध कर रहे हैं और उस समय जो उस अपराध के लिए दंड का प्रावधान है उसी के अनुसार आपको दंड मिलेगा। इसको ऐसे समझते हैं कि मान लीजिए कोई आज यानी 2020 में कोई अपराध करता है, मान लीजिए किसी दुकान में चोरी करता है और इस चोरी के लिए 2020 में जो सजा का प्रावधान है वो है एक वर्ष कारावास, एक वर्ष का कारावास। अब मान लीजिए कि इसमें संशोधन होता है और 2021 में इसका प्रावधान क्या हो जाता है, बढ़ के दो वर्ष कारावास हो जाता है और न्यायालय जो है वो आपको 2021 में सजा सुनाती है। तो आपको जो सजा मिलेगी वो 2021 के कानून के हिसाब से नहीं मिलेगी। किस कानून के हिसाब से मिलेगी? 2020 के कानून के हिसाब से, मतलब जिस समय आपने अपराध किया था, यानी आपको मात्र एक वर्ष के कारावास की सजा सुनाई जाएगी। इस प्रकार हम लोग देखते हैं दोस्तों कि जब हम कोई अपराध करते हैं तो उस समय जो कानून के प्रावधान होता है उसी के अनुसार हमें दंड मिलता है। उसके बाद है दूसरा दोस्तों कि एक अपराध के लिए एक ही बार सजा पाने का अधिकार, यानी आप कोई भी अपराध करते हैं तो इस अपराध के लिए आपको मात्र एक बार सजा मिल सकती है। जैसे कि आपने जैसे दुकान में अभी चोरी की तो आपके, आपको इसके लिए मात्र एक बार सजा मिल सकती है। यानी जैसे कि एक वर्ष कारावास की सजा है तो मात्र एक बार आप एक वर्ष के कारावास की सजा भुगतेंगे। दूसरी बार इसी दोष के लिए आपको सजा नहीं मिल सकती है। दूसरी बार अगर सजा मिलेगी तो उसके लिए अलग से दूसरा अपराध होना चाहिए। उसके बाद है दोस्तों स्वयं के विरुद्ध गवाही देने के विरुद्ध अधिकार, यानी आपको कोई इस बात के लिए बाध्य नहीं कर सकता है कि तुमने जो अपराध किया है उसके खिलाफ गवाही दो। यानी आप अगर न्यायालय में जाते हैं तो आपको ये बाध्य नहीं किया जाएगा कि स्वयं के खिलाफ गवाही दो, यानी तुमने जो अपराध किया है उसके खिलाफ गवाही दो कोर्ट को, जिससे सजा सुनाने में आसान हो। ऐसा कोई बाध्य नहीं कर सकता है आपको।
इसके बाद आता है दोस्तों आर्टिकल 21, जो भारतीय संविधान का सबसे विस्तृत आर्टिकल है और विभिन्न हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के निर्णयों ने इसको और विस्तृत बना दिया है। क्या है दोस्तों? तो आर्टिकल 21 है प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार। देखने में दोस्तों बड़ा छोटा लग रहा है कि प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता, यानी इसमें केवल प्राण से और शरीर से जुड़े कुछ प्रावधान होंगे, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों। इसके प्रावधान जो है वो बहुत विस्तृत है, जैसे कि स्वच्छ वातावरण में रहने का अधिकार, बिना प्रदूषण के जीने का अधिकार, भयमुक्त जीवन जीने का अधिकार, निजता का अधिकार, शिक्षा पाने का अधिकार, कोई आपका शोषण न करे इसका अधिकार भी इसके अंतर्गत आता है। दोस्तों इन सब अधिकारों, इसके अलावे भी और बहुत से अधिकार हैं जो इस प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के अंतर्गत हमें मिले हैं। इसका, इस अधिकार का दोस्तों जो उद्देश्य है वो मूल उद्देश्य है कि कोई भी व्यक्ति इस भारत में गरिमापूर्ण जीवन व्यतीत करे, यानी एक गरिमापूर्ण जीवन व्यतीत करने में उसे किसी प्रकार का कोई कठिनाई न हो, इसके लिए इस प्रावधान को दिन प्रतिदिन विस्तृत किया जा रहा है। जैसे कि अभी कुछ समय पहले, कुछ साल पहले आधार कार्ड के विवाद में सरकार ने अपना फैसला सुनाया कि ये निजता का अधिकार जो है वो भी आर्टिकल 21 के तहत प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार है, जो कि निश्चित है हमारे न शरीर से जुड़ा हुआ है न हमारे प्राण से जुड़ा हुआ, फिर भी ये एक अधिकार है। तो इस तरह दोस्तों ये जो प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार है ये केवल प्राण एवं शरीर तक न सीमित रह करके इसका स्वरूप बहुत विस्तृत है। इसके बाद है दोस्तों आर्टिकल 22, यानी आर्टिकल 22 में क्या है, गिरफ्तारी से संरक्षण का अधिकार। आर्टिकल 22 में का कहना है कि अगर पुलिस आपको गिरफ्तार करती है तो इसके संबंध में भी कुछ संरक्षण आपको प्राप्त है। आइए दोस्तों देखते हैं कि ये संरक्षण क्या है। पहला है गिरफ्तारी का कारण पूछने का अधिकार, यानी कि जो भी आपको गिरफ्तार करने आएंगे तो आप उनसे कारण पूछ सकते हैं कि ऐसा क्या कारण है कि आप हमको गिरफ्तार कर रहे हैं, और उचित कारण उनको बताना पड़ेगा, क्योंकि संविधान ने हमें ये अधिकार प्रदान किए हैं कि हम उनसे कारण पूछ सकते हैं। तो जब भी आपको कोई गिरफ्तार करेगा तो आप उनसे अपनी गिरफ्तारी का कारण पूछ सकते हैं। इसके बाद है दोस्तों 24 घंटे के अंदर न्यायालय में पेश करने का अधिकार, यानी कि जब आपको गिरफ्तार किया जाएगा तो उसके 24 घंटे के अंदर आपको न्यायालय में पेश करना जरूरी है, यानी किसी न्यायाधीश के सामने उपस्थित करना जरूरी है। इसमें एक चीज़ है कि आवागमन के समय को छोड़कर, यानी कहीं आने जाने में जो समय लगा उसको छोड़ के 24 घंटे के अंदर आपको न्यायाधीश के समक्ष उपस्थित करना अत्यंत आवश्यक है। अगर 24 घंटे के अंदर न्यायाधीश के सामने आपको उपस्थित नहीं किया जाता है तो उनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। इसके बाद है दोस्तों मनपसंद कानूनी सलाह लेने का अधिकार, यानी जब आपको गिरफ्तार किया जाएगा तो आप अपने किसी भी मनपसंद वकील से कानून संबंधी सलाह मान सकते हैं कि इस मामले में अब क्या किया जाए या आगे किस तरह से अप्रोच किया जाए। इसका अधिकार भी हमें गिरफ्तारी से संरक्षण के अधिकार के तहत मिला हुआ है। तो दोस्तों आज हमने देखा कि मौलिक अधिकार के तहत स्वतंत्रता का अधिकार, उसके बाद अपराध के दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण का अधिकार, उसके बाद प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार और गिरफ्तारी से संरक्षण का अधिकार। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा इसके बारे में हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक करना न भूलें और आगे के वीडियो से अप टू डेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करते रहें। धन्यवाद।